दोस्तो आज हाई स्कूल मेट्रिक प्रिक्षा के लिए विज्योन के कुछ मात्पुन प्रस्ण जो आपको बूड प्रिक्षा में अधिक से अधिक मार्क्स लौने में मदद करेंगे इन्स विडियो को ध्याउन पुर्वग देखें सुने चलते हैं पाला प्रस्ण की ओर पा पार ओप्षन दिये गए हैं एच सी एल एच एनो थी एच टू एशो फोर सी एस थी सी डवल ओ एच तो इसका सही एंसर है ऑप्षन नमर्डी सी एच थी सी डवल ओ एच चलिए नेक्स्ट कुस्चन की ओर चलते हैं पोटेसियम का परमानू कर्माउं क्या है पोटेसियम की परमानू संख्या क्या है इसका सही एंसर है औप्षन नमर्डी उनीश को अरे कि नेक्स्ट कुस्चन क की ओर चलते हैं मेंक्स्ट कुस्चondern निम्न में कमन मुख्यता बायो गैश है बायो गैश का उधारन है मिठेन गैश जो आपके ओप्षन नमर्डी में दिया गया है मि मिथेन गैस का उप्योग क्या आता है शेप्टी टैंक लेंप में मिथेन गैस का उप्योग क्या आता है 24 नमर प्रश्ण है साधारा नमक का रसानिक सुत्र क्या है साधारा नमक का रसानिक सुत्र NACL sodium chloride इसे हिंदी में कहते है NaOH sodium hydroxide है 25 नम्मर प्रश्ण है किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं चार ओप्सन दिये गए हैं ओक्सिकारक, अवकारक, अभिकारक, पर्तिफल 25 नम्मर प्रश्ण का सही अंसर होगा ओप्सन नम्मर C अभिकारक किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ अभिकारक कहलाते हैं समय नगवाते हैं आगे कोश्चन के ओड़ चलते हैं 26 नम्मर प्रश्ण है कौन सुन्य वर्ग का तत्व है चार ओप्सन दिये गए हैं C A B R H E L I इसका सही अंसर है H E H E बोले तो हिलियम चलिए नेक्स्ट कोश्चन के ओड़ चलते हैं स्वपोशी पोशन के लिए आवस्यक है स्वपोशी पोशन के लिए आवस्यक है पहला ओप्सन है करवन डायोकसाइड जल कलोरोफिल B में C में सुरी का प्रकास इसका सही अंसर है ओप्सन नम्मर D इन में से सभी स्वपोशी के पोशन के लिए करवन डायोकसाइड जल प्रकास आवश्यक है उम्मेद करते हैं अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कोमेंट और शेर जरूर किजिएगा अपने दोस्तों में ताकि सभी को मदद मिल सके इन में से कौन प्रकास संसलेशी अंग है प्रकास संसलेशन के क्रिया पत्तियों द्वारा होती है इसलिए आपका सही एंसर है अप्शन नमर 2 पत्ति आगे कोस्चन कियोंड चलते हैं आगे प्रश्ण है मनुष के सरीर की सबसे बरी गरंथी कौन सी है मनुष्ट के सरीर की सबसे बरी गरंथी यक्रित है जिसे लीवर इंगलिश में कहते हैं मिस्रित गरंथी थाइरोइड गरंथी है नेक्स्ट कोस्चन के ओर चलते हैं नेक्स्ट कोस्चन है पादप में जायलम के लिए उत्तरदाई है मतलब जायलम का कारी पादप में क्या होता है तो इसका सही अंसर है ओप्शन नम्मर एक जायलम जल वहन के लिए आवश्यक है फ्लोयम का कम पौधों में भोजन आदी पहुचाना है 31 नम्मर प्रश्ण है एक कुषकी सेवाल में जल का परिवहन किसके द्वारा होता है तो इसका ओप्शन है ए पराश्रन बी चालनी नलिकाओं द्वारा सी विश्रन द्वारा डी इनमे से कोई नहीं इसका सही अंसर है ओप्शन नम्मर सी विशरन के द्वारा एक कुश की सेवाल में जल का परिवन होता है चलिए आगे के ओर चलते हैं 32 प्रश्ण है मचली के हिर्दे में कोष्ठों की संख्या कितनी होती है इसका सही अंसर है ओप्शन नमर एक, दो मचली के हिर्दे में दो कोष्ठ होते हैं मनुष्य में चार, मेड़क में तीन चलिए नेक्स्ट कुश्चन के ओर चलते हैं नेक्स्ट प्रश्ण है निम्न लिखित में कौन एमीनो अमल के विखंडन से बनता है ओप्शन नमर एक दिया गया है CO2 ओप्शन नमर BCO ओप्शन नमर C NH3 और ओप्शन नमर D, B और C इसका सही एंसर है ओप्शन नमर D, B और C मतलब CO CO और NH3 ये कोश्चन बहुत ही महत्पूर्ण है 34 नमर प्रश्ट ओग्जीन है ओग्जीन क्या है ओग्जीन एक हार्मोन है ओग्जीन वसा है ओग्जीन एंजाईम है ओग्जीन कार्बोहेड्डेड है तो इसका सही एंसर है ओग्जीन एक हार्मोन है आगे क्यों बढ़ते है 35 प्रश्ट है एक नर हार्मोन है ये चार ओप्शन में कौन सा नर हार्मोन है पहला है अड्रिनील, थाइरोक्षीन, एस्टोजन, दी नम्मर है टेस्टो अस्टेरोन तो इसका सही एंसर है ओप्शन नम्मर डी टेस्टो अस्टेरोन चलिए आगे क्यों बढ़ते हैं अगला प्रशन है इन में से कौन ओलाइंगिक जनन की विधी है पहला है विखंडन दूसरा है मुकुलन सी है द्विखंडन इन में से सभी इसका सही एंसर है ओलाइंगिक जनन की विधी है इन में से सभी मुकुलन, विखंडन, द्विखंडन 37 नमबर प्रश्ण क्योंड चलते हैं प्रश्ण है पराग कोश में होते हैं पहला अंडास है बाहिदल अंडप परागकन इसका सही अंसर है ओप्शन नमबर एक बाहिदल नेक्स्ट प्रश्ण क्योंड चलते हैं 38 प्रश्ण है अनुवंसिक गुनव का संदेश होता है इसका पहला अप्षिन है DNA अनुद्वारा जीवद्रव्य तंत्रिका में मस्तिस्क में इसका सही अंसर है अप्षिन नमर एक DNA अनुवं में अनुवंसिक गुनव का संचरन होता है चलिए next question के ओर चलते हैं बहुत important question है यह देखिए बार बार परिच्छा में repeat होता है किस वैग्योनिक को अनुवंसिक का पिता कहा जाता है तो अनुवंसिक का जनक option नमर भी ग्रेगर जौन मेंडल को कहा जाता है जीब बिग्योन का पिता अरस्तू को कहा जाता है रोबर्ट हूक को कोशिका का जनमदाता रोबर्ट हूक को कहा जाता है अनुवंसिक का पिता ग्रेगर जौन मेंडल सही अंसर है option नमर बी लेसमा प्रसना है hydrilla पोधे में रंद कहों पाई जाते हैं पहला है पत्तियों में दूसरा है तना पर तिसरा है पत्तियों तना दोनों पर और option डी है इनमें से कोई नहीं हाड्रिला पौधे में रंध इस ओप्षन के अनुसार इसमें नहीं दिया गया है इसलिए आपका सही अंसर होगा ओप्षन नम्मर डी इनमें से कोई नहीं दो समाना अंतर शम्तल दर्पनों के बीच रखी वस्तू के कितने प्रतिविम बन सकते हैं चार ओप्षन है एक दो चार अनन्त इसका सही अंसर होगा ओप्षन नम्मर डी अनन्त दो शम्तल दर्पनों के बीच रखी वस्तू का प्रतिविम अनन्त बनता है आते हैं नेक्ष्ट कोस्चन पर दूसरा प्रश्ण है यदि किसी अवतल दर्पन के दुरूब से फोकस की दूरी 25 सियम है तो फोकस से वक्रता केंदर की दूरी क्या होगी एक रेखा है जिसमें बोला गया है कि A से B तक की दूरी 25 है तो इसको विप्रिश्ट से पूछ लिया गया है कि B से A तक की दूरी कितनी होगी तो टेंसन नहीं लेने का भाई इधर से एक सिदा से पुछे या उधर से पुछे 25 सेयम है इधर से तो 25 सेयम उधर से भी होगा इसका राइट एंसर है अप्शन नम्मर बी 25 सेयम आईए next question की ओर चलते हैं दोस्तों तीसरा प्रश्ण है हीरे का अपवरतनांग 2.4 है तो हीरे में प्रकास की चाल क्या होगे इसका सही एंसर होगा ओप्शन नम्मर डी 1.2 गुणा 10 प्रपावर 8 मीटर परती सकेंड उम्मीद करता हूँ दोस्तों हर question आपके समझ में आता होगा अब चलते हैं next question की ओर चौथा प्रश्ण है लेंस की छमता का SI मात्रक क्या है तो प्रियविद्यार्थियों लेंस की छमता का SI मात्रक डायोप्टर है डायोप्टर को हम M-1 पावर से भी denote या सुचित कर सकते हैं इसलिए इसका सही एंसर ओप्शन नम्मर तीन होगा या इसी को डायोप्टर भी कह हैं डायोप्टर चलते हैं दोस्तों next question की ओर question नम्मर पॉँच है चंद्रमापर खरे अंत्रिक्ष यात्री को अकास कैसा प्रतीत होगा कोई विवेक्ति अगर चंद्रमापर खरा रहता है और वहों से अकास को देखता है तो अकास प्राय काला दिखाई पड़ता है चलते हैं next question की ओर चठा प्रश्ण है विद्धु धारा की प्रवलता को मापने के लिए किसका उप्योग किया जाता है तो इसका सही answer होगा option नम्मर एक एमीटर इसको आमीटर भी कहते हैं चलते हैं next question की ओर दोस्तो नेक्स्ट कोस्चन है बिद्धु चुम्बक बनाने में प्राय किस पदार्थ के छर का उप्योग किया जाता है पहला option है नरम लोहा दूसरा पीतल तीसरा इसपात चौथा नन अवदीज बिद्धु चुम्बक प्राय नरम लोहा के बनाए जाते हैं सुद्ध एंसर है option नमर एक उम्मीद करते हैं कि यह सेशन आपको बहुत अच्छा लग रहा होगा अगर सेशन अच्छा लगे तो लाइक कोमेंट जरूर किजिएगा ताकि हमें भी motivation मिलता रहें next question है कौन सा अधातु विद्धुत का सुचालक है तो विद्धुत का ग्रेफाइड है जो option नमर बी में है दोस्तो राइट एंसर आपका होगया option नमर बी ग्रेफाइड यह अधातु है जो विद्धुत का सुचालक है चलिए बढ़ते हैं next question की ओर नौमा question है आवर्त सारनी में किसी वर्ग में उपर से नीचे जाने पर तत्तु का धात्वी गुन क्या होता है यदि वर्ग में उपर से नीचे जायेंगे दोस्तो तो तत्तु का धात्वी गुन बढ़ जाता है जो आपका option नमर C में दिया गया है यह right answer होगा चलिए next question की ओर चलते हैं दसमा प्रश्ण है bond COOH अभी क्रियासील मूलक को क्या कहते हैं तो इसका सही answer होगा दोस्तो option number C bond COOH अभी क्रियासील मूलक को अमल भी कहते हैं चलिए next question की ओर चलते हैं 11 मा प्रश्ण है हीलियम कैसा तत्तो है हीलियम एक अक्रिय तत्तो है option number 1 सही answer होगा चलिए next question की ओर 12 मा प्रश्ण है आवर्त सार्नी में कितने वर्ग होते हैं या कुल होगा कुल कितने वर्ग होते हैं कुल लिख लिजिएगा आवर्थ सार्णे में कुल कितने वर्ग होते हैं इसका सही एंसर होगा ओप्सन नम्मर चार अठार है यहाँ कुल लिख लिजेगा चलिए नेक्स्ट कुस्चन के ओर चलते हैं नेक्स्ट प्रश्ण है तेरे नम्मर जल का पी एच मौन कितना होता है देखे जल उदासीन होता है और उदासीन का पी एच मौन साथ होता है इसलिए आपका सही एंसर हो गया ओप्सन नम्मर बी साथ जो साथ से कम होगा वह अमली होगा जो साथ से अधिक होगा वह चाडी होगा और जो पक्का साथ पे होता है वह उदासीन होता है इसलिए जल का पियच मौन 7 वा तो जल उदासीन है उदारण के लिए वर्सा का जल ले लेजे रखत का पियच मौन 7.4 मुतर का पियच मौन 6 दूध का पियच मौन 6.4 होता है चलिए next question के ओर चलते हैं चोदमाव प्रश्ण है किसी पदार्थ से ऑक्षीजन का निश्काशन क्या कहलाता है तो इसका सही एंसर होगा option number B अक्षीजन का निश्काशन अगर किसी पदार्थ से होगा तो वह अवकरन कहलाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं next question क्यों पंदर्मण प्रश्ण है वन पारिश्थितिक तंत्र में हीरन होते हैं हीरन साकाहरी जौनवर होते हैं और अधिकतर साकाहरी जौनवर प्राथमिक उपभोक्ता की स्रिनी में आते हैं इसलिए हमारा सही अंसर होगा, option number B, हीरन हो गया, बक्री हो गया, यह सभी प्रात्मिक भोकता के अंतरगत आते हैं दूत्य भोकता, सेड, चिता, बाग, जो प्रात्मिक भोकता को खा जाता है, दूत्य को भोकता, तिरत्य को भोकता हो गया, जीवानू, विशानू चलिए next question क्योंड चलते हैं next question है हमारे सरीर में विभिन जैविक कारियों का नियंतरन होता है तीन option दिये गएं दोस्तों इसका सही answer होगा option नम्मर 3 तंत्रिका एवं रशायनों के द्वारा शरीर में कोई भी जैविक कारियों तंत्रिका एवं रशायन दोनों के द्वारा होता है चलिए आगे बढ़ते है next question है निम्न लिखित में काउन एमीनो अमल के विखंडन से बनता है तो एमीनो अमल के विखंडन से बनता है जो आपके option नम्मर 3 में दिया गया है सही answer है option नम्मर C option नम्मर 1 CO2 CO2 को carbon dioxide काते है या किसी भी जल में गोलने पर दुधिया रंग परदावन कर देता है CO2 गैस का absorption पोधे स्वशन के रूप में करते है CO carbon monoxide गैस है या एक विसेली गैस होती है चलिए next question के और बढ़ते है next question है हिर्दय के वेश्मों का सीथलन क्या कलाता है प्रश्ण को एक बार फिर पढ़ते है हिर्दय के वेश्मों का सीथलन क्या कलाता है तो die stall कलाता है जो आपके option नम्मर B में दिया गया है right answer होगा option नम्मर B चलिए आगे बढ़ते हुए time को नवगवाते हुए question के और बढ़ते है देखिए उनिश्मा question अमीवा भोजन का अंतरग्रहन किसके माद्यम से करता है प्रश्ण ये कह रहा है कूटपाद पडिवहन, भोजन रस्धावनी, केंद्रक तो अमीवा भोजन का अंतरग्रहन कूटपाद के माद्यम से करता है जो आपके option नम्मर 1 में दिया गया है चलिए आगे बढ़ते हैं यह लास्ट कोस्चन है बीसमा नम्मर कोस्चन कहा गया है कि आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है तो आयोडीन की कमी से घेंगा रोग होता है जो अप्शन नम्मर D में दिया गया है मधू में इंसुलीन की कमी से होता है बेरी बेरी बिटामिन B1 की कमी से होता है असकरवी बिटामिन C की कमी से होता है रिकेट्स बिमारी बिटामिन D की कमी से होता है हिड़दे गात हिड़दे मेरक्त की आपूर्ती की कमी के वज़ा से होता है उम्मेद करते हैं कि आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा अच्छा लगे तो अपने दोस्तों, मित्रों, साथियों को सेर करे ताकि हमें मोटिवेशनल मिल सके और हम आगे इसा आपके लिए वीडियो हमेशा बनाते रहे आप अपने एक्जाम में अच्छे सच्छे मार्क्स लाएं और परहाई करें धन्यवाद